जैसा कि हमें पता है इस समय हम लोग किस दोर से गुजर रहे हैं ना ही कोई घर से बाहर निकल सकता है ना ही कोई खुल के जी सकता है आज ऐसी ही परिस्तिती है हम मानवों की और ये सब सिर्फ कोरोना वाइरस यानि की कोविट 19 वैश्विक महामारी के कारण हुआ है इस समय इस कोरोना वाइरस महामारी से बचने के लिए डॉक्टर्स और वैज्जान निकल में यही सला दे रहे हैं कि हम हमारे इम्यूनिटी यानि की रोग प्रतिकारक शक्ति को मजबूत करें तो आज में आपको इम्यूनिटी के बारे में और मजबूत इम्यूनिटी क्यों जरूरी है और उसे कैसे मजबूत रखा जाए यह सब के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ चलिए शुरू करते हैं हर सेकेंट मानव शरीर में वाइरस बैक्टेरिया और फंगाई हमला करते हैं लेकिन हमारे मानव शरीर में किसी भी ऐसे हमले के खिलाफ सुरक्षा मौजूत है और उस सुरक्षा को हम लोग इम्यून सिस्टम के नाम से जानते हैं जब कोई वाइरस और बैक्टेरिया का हमला हमारे शरीर पर होता है तब हमारा इम्यून सिस्टम एंटी बोडी या एक तरका केमिकल बनाना शुरू करता है जिस से उन खतननाग वाइरस और बैक्टेरिया का असर हमारे शरीर पर ना पड़े एक इंसान के लिए जितना सास लेना और दिल धड़कना जरूरी है उतना ही उसका इम्यून सिस्टम भी मजबूत होना जरूरी है क्योंकि हमारा इम्यून सिस्टम कई बैरियर से बना हुआ है जो कि ऐसे खतनना वायरस और बैक्टेरिया को हमारे शरीर में प्रवेश करने नहीं देता है और अगर कोई वाइरस या बैक्टेर या गलती से भी हमारे शरीर के अंदर प्रविश्ट कर लेता है तो हमारा इम्यून सिस्टम कठोड़ता और समाज़दारी से उनसे निपट लेता है तो चलिए अब जानते हैं कि हमारा इम्यून सिस्टम काम कैसे करता है हमारे immune system में defender cells की एक बड़ी शेना शामिल है जिसे मुख्य रूप से wide blood cells के रूप में जाना जाता है और ऐसे लाखों blood cells हमारे bone marrow में उबरते रहते हैं और उनमें से कुछ को macrophages कहा जाता है जो की हमारे शरीर में हर तरफ गूमते है और germs को खतम कर देते हैं अगर फिर भी संक्रमन हो जाता है तो हमारे immune system इस तरह के संक्रमन के खिलाफ अधिक शक्षती शाली रक्षा तंत्र को तयार करती है और T और B cells का निर्मान शूरू कर देती है जो की आपकी immunity को और मजबूत करती है जिससे उस किटानू का आप पर ज्याद असर ना पड़े immune system हर समय किसी भी मानव शरीर का सक्रियर तंत्र है जो उन्हें स्वास्त जीवन जीने के लिए इन जर्म्स और वाइरस से आपकी रक्षा करता है तो चलिए अब जानते हैं क्या immune system मजबूत करने से हम सच में coronavirus से लड़ सकते हैं तो हमें अपने immune system को मजबूत रखना जरूरी है आपके पास एक मजबूत immune system होती है तो यह संबब है कि आप इस virus से लड़ सकते हो या इस virus के असर को कम कर सकते हो और अगर immune system कमजोर रहा तो आपको ऐसे virus से लड़ने में मुश्किल हो सकती है और संक्रमन होने के chances भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते है इसलिए हमें अपना immune system मजबूत रखना बहुत ही जरूरी है और immune system को मजबूत खरने के ऐसे बहुत सारे रास्ते है जो कि मैं आपक भी बताने वाला हूँ नंबर वन एनफ स्लिप नींद और immunity एक दूसरे से related है अगर नींद पूरी नहीं होती है तो उसका आसर हमारा immunity पर पढ़ सकता है इसलिए पूरी नींद होना जरूरी है एक आदमी को कम से कम साथ से ज्यादा घंटे सोना चाहिए और बच्चों को कम से कम 8 से 10 घंटा सोना चाहिए और newborn babies को कम से कम 14 घंटे सोना चाहिए नंबर सेकेंड इट healthy food healthy food यानि की साक या green vegetables खाने चाहिए क्योंकि उनमें antioxidants, fibers और vitamin C जैसे अनेक उपकार मौजूद है जिसे खाने से आप बार बार विमार नहीं पढ़ेंगे और हमें healthy fats का भी सेवन करना चाहिए healthy fats जैसे की olive oil जो की हमारा immune system को boost करने में मदद करती है और इसके अलावा हमें दूद का सेवन भी करना चाहिए नंबर थर्ड exercise डेली exercise करने से भी हमारा immune system मजबूत बन सकता है इसलिए हमें कम से कम एक time तर exercise करना ही चाहिए नंबर फूर्थ manage stress हमें ज्यादा stress या tension नहीं लेना चाहिए क्योंकि इससे भी हमारे health पर असर पड़ता है और अगर आपको stress कम करना है तो आपको yoga exercise और meditation करना चाहिए यह सब के हलावा हमें काड़ा पीना चाहिए vitamin C और vitamin D zinc से भरे खाने का save one करना चाहिए इन शौर्ट अगर आप यह सब का save one करेंगे या यह सब मानेंगे तो आपका immune system अपने आप ही मजबूत हो जाएगा और immune system मजबूत करना जरूरी है क्योंकि हमारा immune system ऐसे खतरनाग virus, bacteria और fungi से लड़ता है और हमारे रक्षा करता है तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो एक like जरूर कर देना और इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राया है यह हमें comment करके जरूर बताए और अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो मेरे चैनल stories and mysteries को subscribe करें और bell icon को press करें जिससे ऐसे ही interesting videos आपके पास समय पे पहुचे and thank you for watching